नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके साथ gobhi ke kofte की recipe शेयर करूंगी। ये कोफ्ते बहुत ही टेस्टी बनते हैं, तो चलिए gobhi ke kofte बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने गोभी के कुछ फ्लोरेट लिए हैं जिन्हें गर्म पानी में धोकर साफ कर लिया है। तो चलिए अब इसे ग्रेट कर लेते हैं। मैंने गोभी को ग्रेट करने के लिए मीडियम साइज का ग्रेटर लिया है। यहाँ गोभी को ग्रेट कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक डालने से गोभी का एक्स्ट्रा पानी निकल जाता है। दस मिनट के लिए गोभी को ऐसे ही छोड़ देंगे। दस मिनट हो गए हैं तो देख लेते हैं। अब गोभी का पानी निकालने के लिए इसे दबा दबा कर निचोड़ लेंगे। इसे ठीक से निचोड़ना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो कोफ्ते बाइंड नहीं होंगे। और यहाँ देखिए मैंने गोभी का सारा पानी अलग कर लिया है। आप इस पानी का यूज आटा गूंदने में या कोफ्ता करी बनाने में कर सकते हैं। अब कोफ्ते के लिए मिक्सचर रेडी करेंगे। मैं अभी गोभी में तीन चम्मच बेसन डाल रही हूँ। अभी इतना ही बेसन डालेंगे, बाद में ज़रूरत पड़ने पे और ऐड कर सकते हैं। और इंग्रेडिएंट के मेज़रमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद हैं, आप वहां चेक कर सकते हैं। अब इसमें azwain क्रश करके डालेंगे। azwain ज़रूर डालें, ये डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है। अब इसमें बारीक चॉप की हुई प्याज ऐड करेंगे। तो मैंने तीन चम्मच प्याज डाली है। अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी, kashmiri lal mirch, धनिया पाउडर और बहुत जरा सा नमक ऐड करेंगे। अब इसमें हरी धनिया डालेंगे और सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अगर आपको मिक्सचर गीला लगे तो आप उसमें बेसन ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें और बेसन नहीं डाला है, ये एकदम परफेक्ट है। तो अब लास्ट में इसमें एक टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डालेंगे, मिक्स करेंगे। मिक्सचर कोफ्ता बनाने के लिए रेडी है। हाथों पे हल्का सा तेल लगाएंगे जिससे मिक्सचर हाथ में ना चिपके। और अब थोड़ा-थोड़ा पोर्शन निकालकर इसके बॉल बना लेंगे। दोस्तों, आप वीडियो पे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसा लगा। आपके कमेंट से मोटिवेशन मिलता है। और यहाँ मैंने सारे कोफ्ते तैयार कर लिए हैं, तो चलिए इन्हें फ्राई कर लेते हैं। कोफ्ते फ्राई करते समय गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। सारे कोफ्ते तेल में डाल दिए हैं। अब इन्हें एक मिनट तक टच नहीं करेंगे। एक मिनट के बाद कोफ्ते को पलटेंगे। एक साइड से इनका कलर बदल गया है, अब दूसरे साइड से भी इन्हें पका लेंगे। दोनों साइड से इनका कलर गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। गैस की फ्लेम नहीं बढ़ाएंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इन्हें उलटना पलटना है। और देखिए सारे कोफ्ते का कलर एक जैसा हो गया है, तब इन्हें हम बाहर निकालेंगे। कोफ्ते देखने में एक कलर के एक साइज के कितने बढ़िया लग रहे हैं। तब इन्हें चेक कर लेते हैं कि ये अंदर से कैसे बने हैं। और ये देखिए ये अंदर से कितने सॉफ्ट हैं और जालीदार हैं। तो चलिए इसकी करी बनाते हैं। यहाँ मैंने एक बर्तन को गैस पे चढ़ा दिया है और उसमें तीन टेबल स्पून सरसों का तेल डाला है। तेल के गर्म होते ही उसमें जीरा डालेंगे और अब कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। तो तेज पत्ता, बड़ी इलायची, दो लौंग, तीन से चार काले मिर्च और एक दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हल्का सा पकाएंगे। इसके बाद इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो मैं दो मीडियम साइज़ की प्याज को चॉप करके डाल रही हूँ। आप प्याज का पेस्ट भी बनाकर डाल सकते हैं। अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। अब प्याज को लहसुन अदरक के पेस्ट के साथ तीन से चार मिनट तक भुनेंगे। आप प्याज को गोल्डन ब्राउन भी कर सकते हैं। अब इसमें टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे। तो मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को ग्राइंड कर लिया है। टमाटर डालने के बाद इसमें नमक डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे, kashmiri lal mirch डालेंगे और एक चम्मच इसमें zeera powder डालेंगे। अब मसालों को मिक्स करेंगे। मसाले अच्छे से पक जाएं और तेल छोड़ दें, इसके लिए बर्तन को दो तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे। तीन मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे। मसाले अच्छे से पक गए हैं और ये अभी ड्राई है, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अब इसमें कसूरी मेथी क्रश करके डालेंगे और यहाँ मैंने दो टेबल स्पून मलाई लिया है और इसे फेंट लिया है। फेंटने के बाद इसे ग्रेवी में ऐड कर देंगे। ग्रेवी को रिच बनाने के लिए और क्रीमी टेक्सचर देने के लिए मैंने मलाई यूज़ किया है। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। मलाई ऐड करते समय गैस की फ्लेम लो रखेंगे और एक मिनट तक इसे ऐसे ही पकाएंगे। अब इसमें पानी ऐड करेंगे तो मैं एक कप गर्म पानी डाल रही हूँ। पानी की कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से मेंटेन कर सकते हैं। अब इसे दो मिनट तक बॉईल करेंगे। पानी बॉईल हो गया है तो अब इसमें कोफ्ते ऐड करेंगे, गरम मसाला डालेंगे और थोड़ी सी हरी धनिया डालेंगे। कोफ्ते ऐड करने के एक मिनट के बाद गैस ऑफ कर देंगे। अब बर्तन को पाँच मिनट के लिए कवर कर देंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए कोफ्ता कितने आसानी से टूट जा रहा है। तो चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो देखा आपने कितना आसान है इजी और टेस्टी gobhi ke kofte बनाना। आप भी कुछ टिप्स फॉलो करके इसे बना सकते हैं। जैसे गोभी को ग्रेट करने के बाद उसे 10 मिनट के लिए नमक डालकर छोड़ दें। 10 मिनट के बाद उसे अच्छे से निचोड़ कर उसका एक्स्ट्रा पानी निकाल लें। मिक्सचर में एक बार में ही बहुत ज़्यादा बेसन ऐड ना करें, नहीं तो कोफ्ते कड़े बनेंगे। बस इतना ही आपको ध्यान देना है। और दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो वीडियोस को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।